iPhone 15 के बारे में बात करें तो सब कुछ पता चल चुका है। अगर मैं लॉन्च डेट की बात करूँ तो अगले महीने यहाँ पे लॉन्च होने वाला है और यहाँ पे इसकी जो लॉन्च डेट है वो पता लगी है september 12 या फिर सितंबर 13। इन दो डेट में से कंफ्यूजन है, लेकिन देखा जाए तो आईफोन मिड सितंबर में ही कंफर्म है लॉन्च होने का। और iPhone 15 के अंदर कुछ यहाँ पे चेंजेस हो सकते हैं जो कि काफी एक्साइटिंग यहाँ पे लग रहा है। जैसे की बात करें तो सबसे बड़ा मेजर चेंज है ना वो होगा iPhone 15 के अंदर यूएसबी टाइप सी पोर्ट का आना। अब देखो यूएसबी टाइप सी पोर्ट की बात मैंने पहले काफी ज्यादा करी है, लेकिन इस बार मैं आपको ये बात बता सकता हूँ कि इस बार 100% कंफर्मेशन समझिए कि यूएसबी टाइप सी पोर्ट तो इस पर आने वाला है। यहाँ पे कोई भी लाइटनिंग पोर्ट का लीक नहीं है और सबने कंफर्म किया कि यूएसबी टाइप सी पोर्ट है। और रिसेंटली जो पीसीबी होती है आईफोन्स की वो भी लीक हो गई और उससे कंफर्म होता है कि पूरी iPhone 15 की लाइनअप में यूएसबी टाइप सी पोर्ट आ रहा है। लेकिन एक छोटा सा ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट है कि iPhone 15 और 15 प्लस के अंदर आपको यूएसबी 2.0 देखने को मिलेगा और जो यूएसबी 3.2 होता है वो उसे प्रो और प्रो मैक्स मॉडल में ही रखा जाएगा। अब इससे देखा जाए तो ये लगता है कि यहाँ पे जो आईफोन है वो देखा तो काफी कॉस्ट कटिंग कर रहा है iPhone 15 के अंदर। देखा तो पुराना प्रोसेसर भी डालेगा, लेकिन उसके कंपैरिजन में जो प्रो मॉडल होंगे वहां पे इंक्रीमेंट आपको थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलेगा। अब कम से कम यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए एक अलग से केबल, अलग से चार्जर लेने की जरूरत नहीं है, टाइप सी केबल का यूज करके आप यहाँ पे चार्ज कर सकते हैं। हालांकि एक छोटी सी बात है जिसका अभी भी कंफर्मेशन नहीं मिला है और वो है कि जो मेड फॉर आईफोन केबल्स होंगी वो होंगी यहाँ पे कि नहीं होंगी, यानी कि Apple आखिर केबल्स के साथ यहाँ पर क्या करता है, इसके लिए शायद हमें लॉन्च इवेंट का वेट करना पड़ेगा कि टाइप सी पोर्ट का यूज करके कोई भी केबल यहाँ पे लग जाएगी या फिर स्पेसिफिक Apple की बनी हुई केबल लेनी पड़ेगी। ये कहानी में एक ट्विस्ट रहेगा, देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो iPhone 15 में एक और मेजर चेंज होने वाला, वो होने वाला है नॉच की जगह डायनामिक आइलैंड का। देखा तो आईफोन 10 से यहाँ पे नॉच की शुरुआत हुई थी और कई सालों तक यहाँ पे आईफोन 10 का जो नॉच है वो मार्केट के अंदर रहा और उसके बाद आईफोन 14 प्रो में पिछले साल डायनामिक आइलैंड आया और वही डायनामिक आइलैंड iPhone 15 के अंदर भी आएगा। लेकिन इसके साथ एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर ये कि इसके अलावा जो iPhone 15 के अंदर एक और मेजर चेंज है ना वो है उसके कैमरास के अंदर। 12 एमपी का कैमरा हटके मेन कैमरा होगा 48 एमपी का। और इस बार जो Apple है ना वो पूरी कोशिश कर रहा है कैमरा के अंदर आगे निकलने के लिए, क्योंकि इस साल की बात करें यानी कि 2023 की कंपटीशन कैमरा डिपार्टमेंट में काफी टफ है, काफी अच्छे अच्छे फोन्स देखने को मिले और फ्लैगशिप में कैमरा की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई है। एंड्रॉइड के अंदर एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का कैमरा हम लोगों ने देखा है और उसे देख के लगता है कि Apple को यहाँ पे अपना गेम अप करना पड़ेगा। iPhone 15 Pro के बारे में बात करें तो सुना है कि नया 48 एमपी का सेंसर ये लोग यूज करेंगे, लेकिन एक लीक से ही पता चला था रिसेंटली कि यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है 6x का पेरिस्कोप बेस्ड जूम। अगर 6x का पेरिस्कोप जूम यहाँ पर आता है तो इससे जो जूमिंग कैपेबिलिटीज है जो आईफोन की काफी लंबे समय से उतनी अच्छी नहीं थी वो काफी अच्छे लेवल पे पहुंच जाती है। एंड्रॉइड में चीज सालों से है, लेकिन Apple इस मामले में इस बार कैचअप करने में लगी हुई है। और इसका मतलब ये नहीं सिर्फ कैमरा हार्डवेयर ही चेंज किया गया, चिप लेवल पर भी चेंजेस किए गए, जैसे कि Apple की A seventeen bionic three N M की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होगी और इसके अंदर special photonic engine, deep fusion technology काफी चीजों को इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिससे चिप लेवल पर भी इमेज प्रोसेसिंग को इनहेंस किया जा सके और जो प्रो और प्रो मैक्स होते हैं ना, उनके कैमरास को नेक्स्ट लेवल का बनाया जा सके। वहीं iPhone 15 के अंदर भी ए सिक्सटीन चिप को यूज किया जाएगा, लेकिन उसके अंदर भी सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन ऐसे करेंगे कि वहां पर भी कैमरा काफी ज्यादा सॉलिड रहे। लेकिन एक बात लग रही है कि iPhone 15 Pro में कुछ ऐसा Apple करने वाले जो इससे पहले उसने नहीं किया। पता है वो क्या होगा? टू टीबी का आईफोन निकालना। अभी तक वन टीबी वाला मॉडल आता था, लेकिन टू टीबी मोबाइल फोन के अंदर इतना स्टोरेज डालना यार ये सच में ओवरकिल हो जाता है। और अब देखने वाली बात है कि जो Apple है वो टू टीबी का जो आईफोन आता है ना, वहां पे आकर आखिर क्या कर सकती है। अभी भी देखा तो iPhone 15 एक एंट्री लेवल आईफोन है और उसकी प्राइसिंग इन्हें यहाँ पे थोड़ी सी मेंटेन करनी है, क्योंकि लिटरली जो बेस लेवल के आईफोन होते हैं ना, वो यहाँ पे काफी ज्यादा बिक जाते हैं। काफी सारे लोगों का सवाल था कि 120 हर्ट्ज का प्रोमोशन डिस्प्ले इस पर iPhone 15 में आएगा, तो यार नहीं, iPhone 15 अभी भी 60 हर्ट्ज भी रहने वाला है। और जो प्रोमोशन 120 हर्ट्ज डिस्प्ले है ना, ये आपको एक्सपेंसिव महंगे आईफोन्स के अंदर ही देखने को मिलेगा बिल्कुल। और यही एक बात है Apple की कि जो प्रो मॉडल रहता है उसके अंदर और भी ज्यादा फीचर्स इंक्लूड किया जा रहा है, लेकिन जो बेस एंट्री लेवल आईफोन होते हैं ना, उसके अंदर लग रहा है कि चीजें थोड़ी सी यहाँ पे पुरानी लग रही है। खैर ये मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है, चीजें बदल भी सकती है, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ कि प्रो मॉडल में और क्या इंप्रूवमेंट है। जैसे कैमरा लेवल पर तो इंप्रूवमेंट है, लेकिन इस पर जो फ्रेम होगी वो भी स्टेनलेस स्टील की बजाय टाइटेनियम का यूज करने वाला है, जिससे ओवरऑल और ज्यादा प्रीमियम डिवाइस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसी के साथ ही सुना है कि यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड एक्शन बटन देखने को मिलेगा, यानी कि एक डेडिकेटेड बटन होगा जिससे आप टैप करके अलग अलग चीजें परफॉर्म कर पाएंगे और मल्टीपल एक्शंस क्रिएट कर सकते हैं। ये कुछ एडवांटेजेस होंगे iPhone 15 Pro की लाइनअप में। वही बात करें 15 के अंदर क्या स्पेशल होगा, यार iPhone 15 के अंदर दो नए कलर को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, एक पिंक कलर होगा, एक ब्लू कलर होगा, जो अभी लीक्स आए उससे पता चलता है। यानी कि अभी आपको ब्लैक, व्हाइट और प्रोडक्ट रेड देखने को मिलता है ना, इसके अलावा कुछ और कलर्स को डाला जाएगा। बेसिकली iPhone 15 जो रहता है ना, वो थोड़ी सी मेन स्ट्रीम जनता के लिए बनाया जाएगा, ताकि हर एक के लिए उसके अंदर कुछ ना कुछ, और किसी को अगर नया आईफोन लेना है iPhone 15 को जाकर ले ले। लेकिन भाई जो प्रो प्रो मैक्स मॉडल है ना, ये सब उनके लिए बनाए जा रहे हैं जो पहली बात तो एक्स्ट्रा पैसा खर्च कर सकते हैं और बिल्कुल ही ब्लीडिंग एज और कटिंग एज टेक्नोलॉजी जो Apple ने बनाई है ना, वो ले सकते हैं। लेकिन एक चीज का इंतजार काफी सारे लोगों को कि सितंबर में तो iPhone 15 आएगा, लेकिन अक्टूबर में जब फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे सेल आएगी तो आईफोन 14 का रेट क्या होगा? क्योंकि आईफोन के साथ हमेशा यही बात है कि नया आईफोन कैसा भी आ जाए, हमेशा लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है कि भाई पुराने आईफोन का रेट बता दो, पुराना आईफोन कब कितने का मिलेगा। तो हाँ, डेफिनेटली फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में आईफोन 14 का रेट गिरने वाला है और कुछ लोग होंगे इसको ले लेंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता सकता हूँ, फ्लिपकार्ट का पुराना ट्रैक रिकॉर्ड देख के कुछ ही सर्टेन यूनिट यहाँ फ्लिपकार्ट रखेगा फिफ्टी थाउजेंड में, और उसके बाद जितनी भी यूनिट्स यहाँ पे रखेगा ना, सबकी कीमत यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे ज्यादा होने वाली है। देखते हैं iPhone 14 का रेट यहाँ पे एग्जैक्टली में Apple यहाँ पे कितना गिराता है। लेकिन फिर भी मैं बोलना चाहूंगा कि iPhone 15 के आने के बाद iPhone 14 भी एक अच्छी चॉइस हो सकता है अगर कोई लेना चाहता है तो। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो उम्मीद करते हैं कि iOS के अंदर काफी अच्छे इंप्रूवमेंट्स हो और जो काफी सारे बग्स पिछले वर्जन में थे आईओएस के, वो यहाँ पे सॉल्व हो तो एक अच्छी बात है। बाकी ओवरऑल बात करें तो ये कुछ चेंजेस होने वाले नए iPhone 15 के अंदर। बाकी बात करें तो इस बार बात ये भी चल रही कि इस बार iPhone 15 का प्रोडक्शन Apple डे वन से इंडिया में करेगी, तो देखने वाली बात होगी कि अगर डे वन से आईफोन अगर इंडिया में बने तो उसकी प्राइसिंग पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। वैसे मेरे को लगता है कि Apple वाले शायद इसकी प्राइसिंग को उतना ज्यादा इंक्रीज ना करेंगे और पिछले साल जैसी प्राइसिंग को मेंटेन करेंगे। हालांकि जो प्राइस इंक्रीमेंट होगा इस बार समझिए कि प्रो और प्रो मैक्स वाले मॉडल के अंदर काफी इंक्रीमेंट होने वाला है। देखते हैं iPhone 15 की कहानी क्या रहती है, लेकिन सितंबर के महीने में iPhone 15 Confirm है और ये कुछ देखने को मिलेगा आपको iPhone 15 सीरीज के अंदर। कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है आपको iPhone 15, ये बात नीचे कमेंट बता सकते हैं। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.